कैसा हो अगर आपको 14 महीने तक भीच समंदर में एक छोटी सी नाव पर छोड़ दिया जाए और उस नाव का कंट्रॉल भी आपके हाथ में ना हो ना ही आप किसी बाहरी दुनिया से संपर्क कर पाएं और ना ही आप 14 महीने तक किसी इंसान की शकल देख पाएं ना ही आपके सर के उपर छट हो और ना ही सोने के लिए समतल जमीन ना ही खाने के लिए खाना हो और ना ही पीने के लिए पानी हो तो सिर्फ एक चीज दूर तक फैला हुआ तूफानों से भरा नीला समंदर कैसे सर्वाइव कर पाओगे आप और क्या आप इन भीसट परिस्थितियों में सर्वाइव कर पाओगे इसकी कल्पना मात्र ही रौए खड़े कर देती है कि कोई कैसे सर्वाइव कर पाएगा ऐसी भीसट परिस्थितियों में लेकिन इस वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जो अंजाने में पैसिफिक ओसियन में खो गया और उसे ना चाते हुए भी ऐसी परिस्तितियों का सामना करना पड़ा आखिर क्या है सैलवाडूर एलवरंगा की कहानी क्या आप जानते हूँ कि अगर प्रिश्वी पर जितनी भी जमी मौजूद है उस सब को मिला दिया जाए उससे भी तीन गुना बड़ा है पैसिफिक ओसियन अगर यहाँ पर इस ओसियन में कोई होता है तो इस बात के बहुत कम चांस हैं कि उसको ढूड़ा जा सके सेलवाडोर एलवरंगा मेक्सिको का रहने वाला एक मच्छवारा था वो पैसिफिक ओसियन से मच्छी पकड़ कर अपने परिवार का गोजारा कर रहा था रोजाना की ही तरह 17 नवंबर 2012 को एलवरंगा अपने एक दोस्त कोर्डोबा के साथ मच्छी पकड़ने के लिए समुद्र में कया जिस बोट में वो मच्छी पकड़ने जा रहे थे वो केवल 7 मीटर लंबी थी उसके उपर कोई भी छत नहीं थी और नहीं उसमें कोई कमरा था उस बोट में एक छोटा सा आइस बॉक्स था जिसमें उनको मच्छी पकड़कर रखनी थी और बोट को चलाने के लिए एक छोटी सी मौटर लगी हुई थी वो दोनों मच्छवारे पहले से ही जानते थे कि समुद्र में तूफान आने वाला है लेकिन मच्छी पकड़कर ज्यादा रुपे कमाने के लालच में वो फिर भी समुद्र में उतरे उन्होंने रिस्क लिया और वो किनारे से 120 किलोमीटर दूर पैसिफिक ओसियन की ओर बढ़े रात के एक बजे वो दोनों तूफान की चपेट में आ गए तूफान की वज़े से उन्होंने मच्छी पकड़ने के लिए जो जाल बिछाई थे वो काड़ दिये और समुद्र में ही छोड दिये और वो बोट को किनारे की तरफ दोड़ाने लगे छे घंटों तक उन्होंने लगातार बोट को किनारे की ओर भगाया और वो किनारे से महज 24 किलोमीटर दूर थे और उन्हें जमीन पर मौजूद पहाड़ों के शिखर दिखाई दे रहे थे लेकिन तभी बोट को चलाने वाली मोटर खराब हो गई लेकिन बोट में लगा रेडियो अब भी काम कर रहा था और उन्होंने रेडियो की सहता से अपनी लोकिसन अपने बोस को बताई उसके बोस ने कहा कि वो उनको लेने आ रहा है लेकिन उनके रेडियो की भी बैटरी डाउन हो गई और उनका रेडियो भी आफ हो गया सोचो कि उस समय वो लोग कितने फ्रस्टेट हुए होंगे कि वो बोट को कहीं लेजा भी नहीं सकते और उनका बाहरी दुनिया से भी संपर्क तूट गया जमीन नजदी की थी और उन्हें छेतिज में खड़े पहाड नजर आ रहे थे लेकिन विप्री दिसामच चल रही हवा उनकी बोट को किनारे से दूर पहाने लगी और छेतिज में दिखाई दे रहे पहाड धीरे धीरे गायब होने लगे और उनकी बोट गहरे समुद्र की ओर बढ़ने लगी उनके बोस ने उन्हें ढूडने के लिए सर्च टीम भेजी और उन्होंने चार दिन तक उन दोनों को खोजने की कोशिश की लेकिन वो कहीं नहीं मिले हार मान कर उनके बोस ने उन्हें ढूडना बंद कर दिया पांच दिनों में हवा का भाव उन्हें किनारे से 450 किलोमीटर दूर पहा ले गया उन दोनों के सामने चारों दिशाओं में केवल नीला समंदर था और इतने बड़े समंदर में उनकी बोट बहुत छोटी थी जिसको आसमान से ढूड़ पाना संभव नहीं था उनके पास ना तो कोई फ्लेयर गन थी और ना ही कोई ऐसी डिवाइस थी जिससे सिगनल भेज कर वो मदद माग सकें ऐसी सिच्वेशन में उनका भोजन था मचलियां, कच्छुए और समुद्री पच्छी उन्हें समुद्र में पैती हुई प्लास्टिक की बोटल्स मिली, जिनको उन्होंने इकठा किया और जब भी बारिस होती तो वो उन बोटलों में बारिस के पानी को श्टोर कर लेते लेकिन जब बारिस नहीं होती तब उन्हें ज्यादा तर कच्छुओं का ब्लड पीकर या खुद का यूरिन पीकर प्यास बुजानी पड़ती सोच कर देखो कि उस समय उन दोनों को कैसा लग रहा होगा कि दिन प्रते दिन गुजर रहे हैं और वो दोनों एक छोटे सी बॉक्स में हैं और वो अपना समय काटने के लिए मचलियां पकड़ते हैं एक दूसरे से बात करते हैं रोते हैं हसते हैं और अपने घरवालां को याद करते हैं और उम्बीत करते हैं कि शायद उन्हें कोई खोज ले ऐसे ही चार महीने गुजर गए लेकिन अभी तक उनको किसी ने भी नहीं खोजा चार महीनों बाद एलवरंगा के दोस्त कोर्डोबा ने जीले की आस छोड़ दी और इस वज़े से उसने खाना पीना भी बंद कर दिया और परेडाम सरूप उसका सरीर कमजोर होता गया कोर्डोबा इतना कमजोर हो गया कि उसकी जीवन लीला ही समाप्ध हो गई ये सोचकर रौए खड़े हो जाते हैं कि उस समय क्या बीती होगी एलवरंगा पर उसका एकलोता साथी भी उसका साथ छोड़ कर जा चुका था अब विशाल पैसिफिक उसियन में एलवरंगा अकेला था अपने दोस्त की मौत के चार दिन बाद एलवरंगा ने भी जीने की आस खो दी और उसने शुशाइट करने की सोची लेकिन एलवरंगा का फेथ उसको ऐसा करने की इजाज़त नहीं दे रहा था लेकिन फिर एलवरंगा ने जिंदगी से लड़ने की खोसिस की और किसी ना किसी तरीके से अपने आपको जिन्दा रखने के लिए सर्वाइव करता रहा लेकिन सिप सीधी निकल गई और किसी का भी ध्यान एलवरंगा की ओर नहीं गया सोच कर देखिए कि एलवरंगा के लिए वो चड़ कैसा रहा होगा कि महीनों से वो जिस घड़ी का इंतिजार कर रहा था वो घड़ी आई भी और किसी ने उसकी तरफ ध्यान भी नहीं दिया और वो फिर से समुद्र में अकेला रहा गया कितना फ्रस्टेशन वाला समय रहा होगा उसके लिए वो ग्यारे महीनों में एलवरंगा अपनी छोटी सी बोट में 8000 किलोमीटर ट्रेवल कर चुका था और इस जर्णी में उसने कड़ाके की धूप और तूफानों का सामना किया फाइनली 30 जनवरी 2014 को उसे पानी में तेरते हुए नारियल दिखाई दिये और आसमान में ओड़ते हुए पच्छी दिखाई दिये एलवरंगा समझ गया कि जमीन आसपास ही है और उसे एक आईलेंड मिला एलवरंगा ने बोट से जम्प किया और तेरते हुए उस टापू पर पहुँच गया 438 दिनों तक पानी में रहने के बाद उसे जमीन पर रहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ उस टापू पर उसे एक घर नजर आया और उसने घर का दरवाजा नौक किया ये लमा एलवरंगा के लिए सबसे खूपसूरत लमों में से एक था जिसम उसकी इतने महीनों बाद किसी इनसान से मुलाकात हुई वो टापू समुद्र के बीचो बीच था अगर वो उस टापू को भी मिस कर देता तो आगे उसको 5000 किलोमीटर के बाद ही जमीन नश्रीब हो पाती और उसको 240 दिन और लग जाते वहां तक पहुँचने में बाद मैं एलवरंगा अपने घर आया और उसने अपनी इस जर्णी की किताब लिखी जाने अन जाने में एलवरंगा ने समुद्र में 438 दिनों तक रहने का एक ऐसा रेकॉर्ड बना दिया जिसको कोई भी इंसान तोड़ना नहीं चाहेगा एलवरंगा की इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख मिलती है कि हमें कभी भी आश नहीं छोड़नी चाहिए भले ही मंजिल कितनी ही दूर क्यों नहों लेकिन धीरे धीरे कदम बढ़ाने से वो एक दिन मिल ही जाती है अगर एलवरंगा के उस दोस्त ने आश नहीं छोड़ी होती तो शायद वो भी आज जिन्दा होता दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाएं